प्रश्न छत्तीस, मान ज्ञात करें। प्रश्न छत्तीस का क, लीटर मिलीलीटर, पाँच लीटर एक सौ पचास मिलीलीटर, दो लीटर पचहत्तर मिलीलीटर, चार लीटर दो सौ तीस मिलीलीटर। तो इसका मान ज्ञात करना है, यानी इसको जोड़ना है। तो मिलीलीटर को मिलीलीटर से जोड़ेंगे और लीटर को लीटर से। तो देखिए पाँच शून्य शून्य पाँच हो जाएगा यहाँ पे, सात पाँच बारह, बारह तीन पंद्रह, हाथ में रहा एक, दो एक तीन, तीन एक चार, यानी चार सौ पचपन मिलीलीटर आया। अब लीटर को जोड़ लेते हैं तो पाँच दो सात, सात चार ग्यारह, तो ग्यारह लीटर चार सौ पचपन मिलीलीटर। इसका उत्तर आएगा ग्यारह लीटर चार सौ पचपन मिलीलीटर। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे ग्यारह लीटर चार सौ पचपन मिलीलीटर। ख, लीटर मिलीलीटर पच्चीस लीटर दो सौ पचास मिलीलीटर, अठारह लीटर सात सौ पचास मिलीलीटर। तो इसको क्या करना है, घटाना है। तो मिलीलीटर को मिलीलीटर से घटाएंगे, लीटर को लीटर से। अब देखिए दो सौ पचास में से सात सौ पचास नहीं घटेगा, दो सौ पचास में से सात सौ पचास नहीं घटेगा, तो यहाँ लीटर से ये पैंचा लेगा। तो एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर होता है, तो एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर होता है, तो एक लीटर ये पैंचा लेगा, तो एक हज़ार मिलीलीटर इसको मिल गया। तो एक हज़ार और दो सौ पचास हो जाएगा बारह सौ पचास। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे एक हज़ार दो सौ पचास। तो एक हज़ार पैंचा लिया और दो सौ पचास है, तो एक हज़ार दो सौ पचास हो गया यहाँ पे। तो एक हज़ार दो सौ पचास में से अब सात सौ पचास घटाएंगे, तो शून्य में से शून्य गया शून्य, पाँच में से पाँच गया शून्य, बारह में से सात गया पाँच, यानी पाँच सौ मिलीलीटर आ गया। अब ये पैंचा दिया था तो एक कम जाएगा, एक लीटर इसको पैंचा दिया है तो ये चौबीस लीटर हो जाएगा, एक लीटर कम जाएगा तो चौबीस में से अठारह घटा देंगे यानी छः लीटर आ जाएगा। तो इसका उत्तर हो गया छः लीटर पाँच सौ मिलीलीटर। तो देखिए एक लीटर ये पैंचा लिया है तो एक हज़ार मिलीलीटर हो गया, एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर होता है तो एक हज़ार और दो सौ पचास को जोड़ देंगे तो एक हज़ार दो सौ पचास मिलीलीटर हो जाएगा। तो एक हज़ार दो सौ पचास में से सात सौ पचास घटाएंगे तो पाँच सौ आ जाएगा। अब ये पैंचा दिया है तो चौबीस हो जाएगा, पच्चीस से क्या हो जाएगा चौबीस, एक लीटर इसको पैंचा दिया है तो चौबीस में से अठारह घटाएंगे तो छः आ जाएगा, यानी इसका उत्तर आ गया छः लीटर पाँच सौ मिलीलीटर, छः लीटर पाँच सौ मिलीलीटर। ग लीटर मिलीलीटर आठ लीटर पचहत्तर मिलीलीटर को आठ से गुना करना है। तो देखिए मिलीलीटर को पहले आठ से गुना कर लेते हैं, फिर लीटर को आठ से गुना करेंगे, ठीक है। तो आठ लीटर पचहत्तर मिलीलीटर को आठ से गुना करना है तो पहले पचहत्तर मिलीलीटर को आठ से गुना कर लेते हैं, तो आठ पचे चालीस, हाथ में रहा चार, आठ साते छप्पन, चार साठ, यानी छः सौ मिलीलीटर हो गया। पचहत्तर को आठ से गुना किए तो कितना आ गया छः सौ। अब आठ और आठ को गुना कर लेते हैं तो आठ आठ गुना आठ हो जाएगा अठी अठी चौंसठ, यानी चौंसठ लीटर आ गया, छः सौ मिलीलीटर हो गया। तो लिख लेंगे चौंसठ लीटर छः सौ मिलीलीटर, चौंसठ लीटर और छः सौ मिलीलीटर इसका उत्तर। घ, घ में है 525 लीटर 250 मिलीलीटर भागा पाँच। तो 525 लीटर और 250 मिलीलीटर को पाँच से भाग देना है, ठीक है। तो पहले पाँच से हम 525 लीटर को भाग देते हैं, ठीक है। पाँच से 525 लीटर को भाग दे देते हैं तो कितना आ जाएगा, पाँच गुना एक पाँच, शून्य आ गया घटाने पे, फिर दो उतारेंगे नहीं लगेगा तो एक शून्य देंगे, फिर पाँच उतारेंगे तो पाँच पचे पच्चीस, शून्य आ गया घटाने पे, यहाँ पे पच्चीस में से पच्चीस गया शून्य, तो कितना आ गया एक सौ पाँच लीटर। तो पाँच सौ पच्चीस लीटर यानी पाँच सौ पच्चीस लीटर को पाँच से घट घट पाँच से भाग दिए तो एक सौ पाँच लीटर आ गया। देखिए पाँच सौ पच्चीस लीटर को पहले पाँच से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ पाँच लीटर। ठीक है, अब दो सौ पचास मिलीलीटर को दो सौ पचास मिलीलीटर को अब भाग देंगे पाँच से, तो पच पचे पच्चीस, पच्चीस में से पच्चीस घटाने पे शून्य आ जाएगा, एक और शून्य बच गया ऊपर तो यहाँ पे एक शून्य दे देंगे, यानी कितना आ गया पचास मिलीलीटर। तो 250 मिलीलीटर को पाँच से भाग देने पे कितना आ गया पचास मिलीलीटर, और 525 लीटर को पाँच से भाग देने पे 105 लीटर आ गया। तो इसका उत्तर आ गया 105 लीटर 50 मिलीलीटर। ठीक है, तो बारी बारी से दोनों को भाग दे देंगे क्योंकि दोनों कट रहा है, पाँच से देखिए 525 भी कट रहा है यानी पूरा पूरी भाग लग जाएगा, और 250 भी पाँच से पूरा पूरी भाग लग जाएगा, इसलिए दोनों को अलग अलग करके भाग दे देंगे। अगर भाग नहीं, दोनों अगर नहीं कटता तो दशमलव में बदल करके भाग देते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो 525 लीटर भी पूरा पूरी भाग लग गया है यानी 105 लीटर आ गया, और दो सौ पच मिली दो सौ पचास मिलीलीटर को पाँच से भाग देने पे कितना आ गया पचास मिलीलीटर। तो इसका उत्तर लिख लेंगे, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा 105 लीटर 50 मिलीलीटर। देखिए 105 लीटर और 50 मिलीलीटर यानी 525 लीटर और 250 मिलीलीटर को 5 से भाग देने पे हो गया 105 लीटर 50 मिलीलीटर। अड़ा अड़तालीस लीटर 132 मिलीलीटर को 6 से भाग देना है, 48 लीटर और 132 मिलीलीटर को 6 से भाग देना है, तो 6 से पहले 48 लीटर को भाग दे देते हैं क्योंकि 6 से देखिए कट रहा है, आठ छः अड़तालीस यानी 8 लीटर आ जाएगा, आठ छः अड़तालीस, अड़तालीस में से अड़तालीस घटाने पे शून्य आएगा, तो 48 लीटर को 6 से भाग देने पे कितना आ गया 8 लीटर। अब 132 मिलीलीटर को 6 से भाग देंगे तो 132 मिलीलीटर को 6 से भाग देंगे तो छः दूना बारह लगेगा यहाँ पे, तेरह में से बारह घटाएंगे तो एक आ जाएगा। ठीक है, अब दो उतारेंगे ऊपर से तो छः दूना बारह, बारह में से बारह घटाने पे शून्य, यानी बाईस मिलीलीटर। तो 132 मिलीलीटर को छः से भाग दिए तो 22 मिलीलीटर आ गया। तो इसका उत्तर आ जाएगा आठ लीटर बाईस मिलीलीटर। तो इसका उत्तर में हम लिख देंगे आठ लीटर बाईस मिलीलीटर। तो पहले क्या किए हम, 48 लीटर को छः से भाग दिए हैं क्योंकि दोनों को छः से भाग देना है। 48 लीटर और 132 मिलीलीटर को छः से भाग देना है। तो पहले 48 लीटर को छः से भाग देंगे तो आठ लीटर आएगा, फिर 132 मिलीलीटर को छः से भाग देंगे तो 22 मिलीलीटर आएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा आठ लीटर बाईस मिलीलीटर।